डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो मेष यानी कि Aries के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण वीडियो है, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मंगल महाराज के राशि परिवर्तन के बारे में, जो कि 13 March 2023 को होने वाला है। और क्योंकि मंगल एक राशि में करीबन दो महीने तक रहते हैं, इसके साथ ही मंगल की तीन दृष्टियां हैं, दो भावों का स्वामित्व है, तो उनका राशि परिवर्तन बहुत चीज़ों में बदलाव लाता है। मंगल अक्टूबर 2022 के अंत से वक्री चल रहे थे, पतित भी हो गए थे, यानी कि गिर भी गए थे पिछली राशि में। तो कई लोगों के जीवन में बहुत सारे बदलाव अचानक से आए थे उस समय, स्पेशली मेष के लिए, क्योंकि आपके लिए वो लग्न के स्वामी ही बनते हैं। आपके लिए भी कई चीज़ों में अचानक से बदलाव अक्टूबर 2022 के अंत से या नवंबर के आसपास से जीवन में आए हो, सेहत पे हो, मानसिक तनाव पे हो, इवन करियर में भी हो, बहुत सारी चीज़ें आपके लिए बदली होंगी। तो अब मंगल का राशि परिवर्तन होने वाला है, पुनः अपनी उसी राशि में आ जाएंगे जिसमें उनको होना चाहिए, और मार्गीय अवस्था में तो पहले ही आ चुके हैं। तो इस वीडियो में हम इन्हीं सब चीज़ों पर चर्चा करेंगे कि मंगल का जो राशि परिवर्तन होगा मेष के लिए क्या-क्या प्रभाव रहेगा उसका, हर दृष्टि का क्या-क्या प्रभाव रहेगा, पॉजिटिव नेगेटिव हर चीज़ पर बात करूंगा और वीडियो के अंत में कुछ उपाय भी अवश्य बताऊंगा। तो शुरुआत करते हैं इस महत्वपूर्ण वीडियो का। पॉजिटिव पॉइंट से स्टार्ट करते हैं। क्योंकि मंगल वक्र अवस्था में, पतित अवस्था में चल रहे थे, तो पिछला कुछ समय मेष के लिए स्पेशली थोड़ी प्रॉब्लम्स आ रही होंगी, तबीयत खराब रहती होगी, मानसिक तनाव बहुत ज़्यादा रहते होंगे, खर्चा बहुत ज़्यादा होता होगा और व्यर्थ की जगहों पर भी खर्चा हो गया होगा। करियर में भी प्रॉब्लम आई होगी क्योंकि अर्थ त्रिकोण में बैठकर पतित हुए थे, वक्री हुए थे, और इसके साथ ही आपकी वाणी भी बहुत कड़वी हो गई होगी। बहुत संभव है कि पिछले कुछ महीनों में आपका अपनी वाणी के कारण कई लोगों से झगड़ा, वाद विवाद या कुछ ना कुछ प्रॉब्लम रही होगी। तो ज़्यादा विस्तार उसमें नहीं, विस्तार में उसमें नहीं जाऊंगा। तो ये सारी चीज़ें आपने झेली होंगी कहीं ना कहीं। अब पॉजिटिव पॉइंट्स की बात करते हैं कि मंगल जब मिथुन में आपके लिए प्रवेश करेंगे आपके लग्न से तीसरे भाव में, तो क्या-क्या अच्छा हो सकता है। तीसरा भाव मंगल का एक प्रिय स्थान है। यहाँ पर बैठकर मंगल उत्साह बढ़ाते हैं, यहाँ पर बैठकर मंगल साहस देते हैं, करेज बढ़ाते हैं, यहाँ पर बैठकर मंगल व्यक्ति को सकारात्मक बनाते हैं, यहाँ पर बैठकर मंगल व्यक्ति को लॉजिकल बनाते हैं। तो ये सारी चीज़ों का आप लाभ उठा सकते हैं। जिस व्यक्ति के जीवन में आज के जीवन में, आज के समय में उत्साह है, लॉजिक है, वही व्यक्ति आगे बढ़ता है। यहाँ पर बैठकर मंगल व्यक्ति को बहुत प्रैक्टिकल भी बनाते हैं और इसके साथ ही आपकी जो संकल्प शक्ति है वो भी बहुत बढ़ जाती है। तो ये सारी बहुत अच्छी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी कि जो तीसरा भाव है ये इच्छा का भी स्थान है, क्योंकि काम त्रिकोण का प्रथम स्थान है। आपकी कई तरह की इच्छाएं बढ़ेंगी और कई तरह की इच्छाएं आपकी पूर्ण भी होंगी। मंगल भाव कम्युनिकेशन का स्थान भी है, तो अगर कोई कम्युनिकेशन गैप आपका किसी के साथ आ गया था, कोई प्रॉब्लम आपकी आ रही थी तो वो सॉल्व हो सकती है। इसके साथ ही ये जो स्थान है तीसरा और जो ग्रह है मंगल, दोनों ही स्किल के कारक हैं। तो आप अगर कोई स्किल बेस्ड कार्य करते हैं तो उससे बहुत लाभ कमाएंगे और अपनी कोई ना कोई स्किल बढ़ाने के लिए, इम्प्रूव करने के लिए भी ये जो ऑलमोस्ट दो महीने का समय है ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो मंगल का तीसरे भाव में आना आपको बहुत ही अच्छे प्रभाव देने वाला है। अगर बिजनेस करते हैं तो उसमें नए पार्टनर्स आपको प्राप्त हो सकते हैं। सप्तम से नवम स्थान वैसे भी है और लग्न के स्वामी है मंगल, तो बिजनेस में भाग्य का साथ मिलेगा। दसवें स्थान से छठे में बैठे हैं और लग्न के स्वामी हैं। आपके लिए देखिए लग्न के स्वामी इसलिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं क्योंकि दसवें से छठे में बैठे हैं। जहां पे भी आप कार्य करते हैं, जो भी आप कार्य करते हैं, आपके अंदर एक बहुत ही कॉम्पिटिटिव स्पिरिट रहेगी जिसका आप उपयोग कर पाएंगे। और जो दुश्मन आपको तंग कर रहे थे कार्य क्षेत्र में, जो ऑफिस पॉलिटिक्स आपको तंग कर रही थी कार्य क्षेत्र में, उसका भी बहुत अच्छी तरह से जवाब दे पाएंगे, उसको टैकल कर पाएंगे। तो मंगल का तीसरे भाव में आपके लिए बैठना बहुत अच्छे रिजल्ट देगा। पंचम भाव जो स्टूडेंट्स का है वहां से लाभ स्थान में है, स्टूडेंट्स को लाभ मिलेगा, जॉब मिल सकती है, कोई प्रॉब्लम्स आ रही थी वो दूर होंगी और जैसा मैंने कहा संकल्प शक्ति अच्छी रहेगी, उसका भी उपयोग स्टूडेंट्स कर सकते हैं। लव लाइफ में भी चीज़ें बहुत अच्छी रहेंगी क्योंकि फिजिकल कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी रहेगी और जब वो स्पेशली यंग कपल्स में बहुत अच्छा रहता है तो बाकी चीज़ें कहीं ना कहीं छुप जाती हैं या जो प्रॉब्लम्स होती हैं वो ठीक हो जाती हैं। तो रिलेशनशिप के लिए हो, स्टूडेंट्स के लिए हो, सारी ही चीज़ें बहुत अच्छा दिख रही हैं। वैवाहिक जीवन में भी ये बहुत अच्छा प्रभाव लाता हुआ दिख रहा है कि जो वैवाहिक जीवन में प्रॉब्लम्स बहुत आ रही थी आपके, बहुत मेष लग्न मेष राशि के जातकों में आ रही होगी क्योंकि केतु ऑलरेडी सप्तम में गोचर कर रहे थे, लग्न के स्वामी मंगल दोष बनाकर दूसरे घर में बैठ गए थे, तो अक्टूबर से लेकर अभी तक का समय आपके लिए बहुत कष्टकारी गया होगा। लेकिन अब जो मैरिड कपल्स हैं उनके लिए भी समय बहुत अच्छा आने वाला है। जो प्रॉब्लम्स आ रही थी उनको सॉल्व करने के लिए समय अच्छा रहेगा। मंगल की जो छठी सॉरी चौथी दृष्टि है वो छठे स्थान पर होगी। छठा स्थान भी मंगल के लिए बहुत अच्छा होता है। सबसे पहले तो जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स देने वाले हैं स्टूडेंट्स उनके लिए ये जो समय है बहुत अच्छा है, बहुत अच्छे अच्छे आपको रिजल्ट मिलेंगे।
ओवरऑल आपके अंदर एक कॉम्पिटिटिव स्पिरिट रहेगी। आपके किसी भी तरह के शत्रु हों, जो भी आपको तंग कर रहे थे इससे पहले और जिनसे आप थोड़ा सा डर रहे थे, अवॉइड कर रहे थे, अब आप उनको फेस भी कर पाएंगे और उनको अच्छी तरह से जवाब भी दे पाएंगे। कोई लीगल कार्य आपका अटक रहा था, उसको पूर्ण करने के लिए, उसको अपने फेवर में लेके जाने के लिए बहुत अच्छा समय है। और इसके साथ ही जो भी रुकावटें आपके जीवन में आ रही थी उन सबको दूर करने के लिए, खैर सारी रुकावटें तो एक ग्रह से दूर नहीं होती, लेकिन कई तरह की रुकावटें आपकी ये मंगल की जो चौ छठे भाव पर दृष्टि है उसके कारण पूर्ण हो जाएगी। एक चीज़ मैं बताना भूल गया, मंगल क्योंकि तीसरे स्थान में है जो कि चौथे भाव से बारहवां है, अगर आपको अपनी कोई प्रॉपर्टी बेचना चाहते थे, अच्छे रेट पर निक, निकालना चाहते थे, उस पैसे को कहीं इन्वेस्ट करना चाहते थे, उसको बेचकर कहीं और प्रॉपर्टी लेना चाहते थे, यानी कि अपनी प्रॉपर्टी निकालने के लिए अच्छे दाम पर ये जो समय है बहुत अच्छा रहेगा, आपको अच्छे ऑफर भी मिलेंगे, अच्छे रिजल्ट भी मिलेंगे। मंगल की सातवीं दृष्टि नवम स्थान पर, भाग्य स्थान पर। अब ये साफ बताती है कि लग्न के स्वामी की दृष्टि सप्तम पे है तो भाग्य की वृद्धि होगी। जो तीसरा भाव है वो यात्राओं का है, जो नवम भाव है वो लॉन्ग जर्नी का है, और नवम भाव भाग, धर्म का स्थान भी है। तो हो सकता है कोई आध्यात्मिक जर्नी, कोई रिलीजियस जर्नी भी आपको लेनी पड़े, और कोई लॉन्ग जर्नी भी जिसका आप बहुत लंबे समय से वेट कर रहे थे कि यहाँ जाए वहाँ जाए, वो भी आपको इस दो महीने के पीरियड में मिल सकती है। आपके पिताजी को भी कोई ना कोई धन लाभ हो सकता है या उनका कोई कार्य अटक रहा था वो भी पूर्ण हो सकता है। और अगर आपके ऑफिस में भी आपके कोई इश्यूज चल रहे थे अपनी मैनेजमेंट के साथ, अपनी बॉसेस के साथ, वो भी चीज़ें सॉल्व हो सकती हैं। मंगल की अष्टम दृष्टि दसवें घर पे है, ये सबसे अच्छा है, क्योंकि एक तो मंगल लग्न के स्वामी है, दूसरा मंगल अष्टम के स्वामी है। जो लोग जॉब चेंज करने के बारे में सोच रहे थे, अचानक से आप देखेंगे मार्च के मध्य भाग के आसपास आपको बहुत अच्छा ऑफर आ सकता है और जॉब चेंज का जो आपका प्रयत्न था वो लाभकारी आपको रिजल्ट देकर जा सकता है। इसके साथ ही कॉन्फिडेंस, जो कॉन्फिडेंस कम हो गया था, खो गया था, क्योंकि मंगल आपके लग्न के भी स्वामी थे, कि मंगल अपने आप में कॉन्फिडेंस के कारक है, लेकिन आपके लग्न के स्वामी है तो डबल इम्पैक्ट हो जाता है। तो जो कार्य क्षेत्र में कॉन्फिडेंस कम हो गया था, उलझनें आ रही थी, गलतियां हो रही थी, उन सब चीज़ों में अब आपको सुधार देखने को मिलेगा, आपका कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा रहेगा। और अगर जॉब चेंज नहीं करना चाहते तो पद उन्नति के लिए, यानी कि प्रमोशन के लिए, अपनी जॉब में आगे बढ़ने के लिए आपको बहुत सारी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिलने वाली है। स्पेशली जो लोग मार्केटिंग, कम्युनिकेशन, एडवर्टीजमेंट, इन सब इंडस्ट्री से हैं, उनके लिए तो आने वाले ये जो दो महीने हैं मार्च, तेरह मार्च के बाद से बहुत अच्छे रहेंगे। तो ओवरऑल ये सारी पॉजिटिव पॉइंट्स मेरे हिसाब से आपको देखने को मिल सकते हैं। आप कुछ नेगेटिव पॉइंट्स भी देख लेते हैं। सबसे पहला तो यह है कि तीसरे भाव में है तो ओवर एक्साइटमेंट हो सकता है।
गुस्सा भी आपको बहुत ज़्यादा आ सकता है, तो इन दोनों ही चीज़ों पर कंट्रोल कीजिएगा। बहुत संभव है आपका अपने भाई बहनों से, दोस्तों से आने वाले दो महीनों में झगड़ा हो जाए और बड़े लेवल का झगड़ा हो जाए, स्पेशली जहाँ पे कुछ प्रॉपर्टी की बात हो गई या पैसों की बात हो गई, तो वहाँ पर आपको बहुत धैर्य दिखाना है। हर व्यक्ति को लॉजिकल एक्सप्लेनेशन मत दीजिएगा, हर व्यक्ति को आप लॉजिकल एक्सप्लेनेशन दे भी नहीं सकते। ज़्यादा लॉजिकल होना भी कभी-कभी कुछ एरियाज़ में प्रॉब्लमेटिक हो जाता है। तो यहाँ पर अपने लॉजिक्स को वहीं पर उपयोग कीजिएगा जहाँ पर उसका उपयोग अच्छा रहेगा, यानी कि अपने कार्यक्षेत्र में, अपने प्रोफेशनल लाइफ में या फाइनेंशियल लाइफ में। बाकी जगह पर ज़्यादा लॉजिकल होने का प्रयास मत कीजिएगा। इसके साथ ही आपके शत्रुओं की संख्या थोड़ी बढ़ सकती है। जब अपने से बड़ों से बात करें तो बहुत ही आदर के साथ आपको बात करना है। वैसे तो हमेशा ही करनी चाहिए, लेकिन ये जो समय है यहाँ पर कभी-कभी जानबूझ के नहीं, लेकिन आपकी वाणी ऐसी लगेगी आपके बड़ों को कि आप उनकी अवहेलना कर रहे हैं, उनकी निंदा कर रहे हैं, उनसे गलत तरीके से बात कर रहे हैं, तो इस पर थोड़ा कंट्रोल करना है। इसके साथ ही अगर सेहत की बात करूं तो आपको जोड़ों का दर्द बहुत तंग करेगा। अगर आपको थायराइड की प्रॉब्लम है तो आने वाले जो दो महीने हैं आपके लिए थोड़े कष्टकारी हो सकते हैं, और गले की प्रॉब्लम बहुत तंग करेगी, डाइजेस्टिव प्रॉब्लम बहुत तंग करेगी। इन सब चीज़ों का ध्यान रखना है। उपाय की बात करते हैं। उपाय कब करना है? तेरह मार्च से पहले कर लीजिएगा, अच्छा रहेगा, वरना जब भी वीडियो देखेंगे कुछ लोग हो सकता है तेरह मार्च के बाद देखें। तो किसी भी मंगलवार को ये उपाय कर लें। बजरंगबली के मंदिर जाकर उनको एक गुलाब की माला अर्पण करें और उनको खीर का भोग लगाएं, जिस खीर में आपने गुलाब जल और केसर डाला हुआ है। घर में ही बनाएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। इस खीर का उनको भोग लगाएं, वहां बैठकर ओम मंगलाय नमः मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करें। जो लोग विदेश में रहते हैं, देखिए वहाँ पे शायद मंदिर वगैरह हर जगह नहीं होते, विदेशों में विदेशों में भी बहुत मंदिर हैं, लेकिन अगर आप असमर्थ हैं तो घर में ही बैठकर भोग लगाइएगा बजरंगबली को। गुलाब की माला नहीं है तो कुछ आ, कोई भी फूल अर्पण कर दीजिएगा और मंत्र का आपको एक सौ आठ बार जाप करना है। ये उपाय कर लेंगे तो ये मंगल का जो राशि परिवर्तन है आपके लिए बहुत अच्छे रिजल्ट देकर जाएगा। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपके काम आएगी। अगर चैनल पे आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।